हाँ जी, सभी साथियों को नमस्कार। Pashu Gyan vets hub official YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज हम एमसीक्यू सीरीज के अंदर हम एनिमल ब्रीड्स के बारे में बातें करेंगे। आपको मैच the column, जहां पर पार्ट ए लिखा है, यहां पर नीचे कुछ स्पीसीज के नाम लिखे हुए हैं और पार्ट बी के अंदर आपको साइंटिफिक नेम के बारे में बताना है कि उस स्पीसीज का साइंटिफिक नेम कौन सा होगा। पहले देखिए लिखा हुआ है काऊ। काऊ को हम क्या बोलते हैं? बोस इंडिकस। जो इंडिजिनस ब्रीड्स होंगी उसको बोला जाता है बोस इंडिकस, लेकिन जो एग्जोटिक ब्रीड्स होती हैं काऊ की उसको बोला जाता है बोस टोरस। क्या बोला जाता है? Bos taurus. नेक्स्ट आता है आपका स्वाइन। स्वाइन को बोला जाता है सस स्क्रोफा क्रिस्टेसस या फिर डोमेस्टिकस। क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है सस स्क्रोफा क्रिस्टेसस या फिर सस स्क्रोफा डोमेस्टिकस। ये हो गया आपका स्वाइन का साइंटिफिक नेम। गोट का देखिए, गोट का होता है आपका कैपरा हिरकस, बफेलो का होता है बुबैलस बुबैलिस, शीप का होता है एविज एराइज और हॉर्स का होगा आपका इक्वस कैबेलस। क्या होगा? इक्वस कैबेलस। इसके अलावा एग्जाम के अंदर आपका आ सकता है कि जो पोल्ट्री होगी, हैन होगी, उसका नाम क्या होता है? उसका नाम होता है गैलस डोमेस्टिकस, गैलस डोमेस्टिकस। और कई बीमारियां होगी जो पोल्ट्री की, उसके अंदर आपको बैक्टीरिया या पर बैक्टीरिया के आगे नाम देखने को मिलेगा गैलस। क्या देखने को मिलेगा? गैलस। जहाँ पर गैलस लिखा हो ये समझ लेना कि ये पोल्ट्री की कोई डिजीज है। इसके अलावा कैमल का जो साइंटिफिक नेम होता है उसका क्या होगा? जो वन हैम्प्ड होता है, जिसका एक कुबड़ होगा, उसको बोला जाता है कैमेलस ड्रोमेडेरस, ड्रोमीडेरियस, ड्रोमीडेरियस। और इसके अलावा जो डबल हम्प्ड होता है उसको बोला जाता है कैमेलस बैक्ट्रियंस, बैक्ट्रियंस, कैमेलस बैक्ट्रियंस। इसके अलावा डॉग्स का नाम होगा आपका कैनाइन बोलते हैं इनको, तो कैनिस फेमिलेरियस, फेमिलेरिस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Mark the pseudo ruminant animal. देखिए सूडो रूमिनेंट वे एनिमल्स होते हैं जिसके अंदर क्या होगा, जैसे रूमन हो गया, इसके स्टोमक के कितने पार्ट होते हैं, चार पार्ट होते हैं, रूमन, रेटिकुलम, एबोमेजम और ओमेजम। सूडो रूमिनेंट्स के अंदर वे प्रॉपर रूप से तो जुगाली नहीं करते, लेकिन किसकी कैटेगरी में आ जाते हुए, सूडो रूमिनेंट्स की कैटेगरी में आ जाते हैं। जैसे आपने एक टर्म पढ़ी होगी सूडो रूमिनेशन, सूडो रूमिनेशन जो कि किसके अंदर होती है, रैबिट के अंदर होती है। किसके अंदर होती है, रैबिट के अंदर। रात को रैबिट है वो अपना फीकल मटेरियल दोबारा से कंज्यूम करता है सेल्यूलोज का पाचन करने के लिए, उसको बोला जाता है सूडो रूमिनेशन। तो कैमल के अंदर जो स्टोमक के चार पार्ट हो गए उसके अंदर से कौन सा पार्ट एब्सेंट होता है, कौन सा होगा, ओमेजम। ओमेजम को क्या बोला जाता है, ओमेजम को बोला जाता है मैनीपलाइज। क्या बोला जाता है, मैनीपलाइज। और इसका काम क्या होता है, वाटर को एब्जॉर्ब करना। क्या करना, वाटर को एब्जॉर्ब करना। तो ओमेजम क्या होता है इसके अंदर, एब्सेंट होता है। तो इसका आंसर कौन सा हो गया, कैमल। नेक्स्ट आता है आपका नंबर ऑफ क्रोमोजोम आपको मैच करने हैं। सबसे पहला है काऊ और गोट। काऊ और गोट कैसे याद किया था कि सी ओ डब्ल्यू और जी ओ ए टी, गोट, दोनों के अंदर ये जीरो के टाइप का है तो जीरो तो होगा ही, पीछे से तो जीरो लगा ही होता है। तो इसका मतलब आंसर हो सकता है साठ में से और पचास में से, साठ में से और पचास में से। पचास लगभग सबको याद रहता है कि यह जो रिवरिन बफेलो होती है उसके अंदर होगा, तो ऑप्शन एक ही रह गया कौन सा, साठ। तो कितना होगा इसके अंदर, साठ होगा। नेक्स्ट आता है रिवरिन बफेलो के अंदर कितना होता है, पचास। स्वैम्प के अंदर कितना होगा, अड़तालीस, जो कि मलेशिया के अंदर मिलती है, मलेशिया वाले रीजन में इनको कीचड़ वाली भैंसें भी बोला जाता है। सीप के अंदर देखिए, सीप के अंदर S H double E P, sheep, इसको अगर हम एच को उल्टा कर दे तो ये किसके प्रकार का है, चार के प्रकार का, और ये किसके प्रकार का है, एस, ये है पाँच के प्रकार का। तो कितने होते हैं, फिफ्टी फोर। कितने होते हैं, फिफ्टी फोर। नेक्स्ट आता आपका होरस। होरस के अंदर देखिए, इससे पहले आप एक बार कैट और स्वाइन को देखिए। कैट को बोला जाता है बिल्ली। क्या है ये, बिल्ली। बिल्ली को ऐसे लिखते हैं। ये लय है, ये किसके प्रकार का, तीन के प्रकार का, और अगर बै को आप लिखे हो तो ये किसके प्रकार का है, काउंटिंग के अंदर आठ के प्रकार का। तो इसके अंदर कितना होगा, थर्टी एट। बिल्ली के अंदर थ्री लेटर आते हैं तो सुअर के अंदर भी थ्री लेटर आते हैं, तो बिल्ली और सुअर को इकट्ठा याद रखिए, कितने हो गए, थर्टी एट। कितने हो गए, थर्टी एट। मुर्गी और डॉग, डॉग मतलब कुत्ता, तय है ये किसके प्रकार का है? सात, सात के पीछे तय होगा सात। और ये जो क है ये किसके प्रकार का है? ये है आठ के प्रकार का। तो इसके अंदर कितने होते हैं? सेवेंटी एट। कितने होते हैं? Seventy eight. इसके अलावा आपका हॉर्सेज के अंदर देखिए H O R S E horse, ये किसके प्रकार का हो गया आपका? चार के प्रकार का। इसके आगे छः, कितना हो गया? Sixty four. हॉर्स के अंदर कितना? Sixty four. म्यूल के अंदर सिक्सटी थ्री और एस के अंदर कितना होगा? Sixty two, sixty two. इसके अलावा हमारा कौन सा रहता है? ये हो गया हमारा कंप्लीट। कैमल के अंदर रहता है, कैमल के अंदर कितने हो गए? Seventy four. कितने होता है? Seventy four. सिक्सटी फोर होगा घोड़े के अंदर, सेवेंटी फोर होता है किसके अंदर? सेवेंटी फोर होगा ऊंट के अंदर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आता है आपका मीट बताना हमें। जो स्वाइन होता है उसके मीट को क्या बोला जाता है? स्वाइन को मीट को बोला जाता है पोरक। क्या बोला जाता है? पोरक। सीप के मीट को बोला जाता है क्या? मटन। क्या बोला जाता है? मटन। पेल येलो कलर का बेस्ट क्वालिटी होगी, पेल येलो कलर का। नेक्स्ट आता है बफेलो को बोला जाता है, बफेलो के कैरा बीफ या फिर बफन। गोट के मीट को बोला जाता है चियोन, जो कि डार्क रेड कलर का होगा, बेस्ट क्वालिटी का। और काफ के मीट को बोला जाता है व्हील। काफ के मीट को क्या बोला जाता है? व्हील। इसके अलावा काऊ के मीट को बोला जाता है बीफ। क्या बोला जाता है? बीफ। इसके अलावा आपका रैबिट, रैबिट के मीट को क्या बोला जाता है? गेम। क्या बोला जाता है? गेम, गेम बोला जाता है। और वेंसियोन बोला जाता है डियर के मीट को, मतलब कि हिरन के मीट को। और जंगली जानवर होंगे जितने भी उनके मीट को बोला जाता है गेम। क्या बोला जाता है? गेम। नेक्स्ट आता है हमारा कास्ट्रेटेड मेल लिखा हुआ है पार्ट ए के अंदर। पार्ट बी के अंदर बताना है कि स्वाइन के कास्ट्रेटेड मेल को क्या बोला जाता है, सीप के कास्ट्रेटेड मेल को क्या बोला जाता है। इसके अंदर देखिए आप, जो स्वाइन का जो कास्ट्रेटेड मेल होगा उसको बोला जाता है होग या फिर बैरो। क्या बोला जाता है? होग या बैरो। सीप के क्या बोला जाता है? सीप और गोट के अंदर बोला जाता है वेदर या वेडर, वेदर या वेडर, वेदर या वेडर। हैन के जो कास्ट्रेटेड मेल होगा उसका बोला जाता है कैपन। होरस के अंदर बोला जाता है जेल्डिंग। और काऊ के अंदर क्या बोला जाता है? काऊ और बफेलो के अंदर बोला जाता है बुलक। क्या बोला जाता है? बुलक। इसके अलावा आपका जो होगा यही होते मेल के अंदर लगभग, इसके अलावा भी होगा कोई। इसके अलावा एक टर्म याद रखिए, एक टर्म आपको देखने को मिलेगी steer, S T double E R, steer. Steer होता है मीट पर्पज के लिए, मीट पर्पज के लिए पाला जाता है स्टीर। किसके अंदर? काऊ और बफेलो के केस में स्टीर को मीट पर्पज के लिए पाला जाता है। नेक्स्ट आता है हमारा एक्ट ऑफ काविंग या परचुरेशन। परचुरेशन के अंदर देखिए, सीप का जो नवजात होता है, छोटा बच्चा होगा, उसको लैम्ब बोला जाता है, तो जो प्रसव की क्रिया होगी उसको क्या बोला जाएगा? लैम्बिंग। तो ऑप्शन नंबर बी। गोट के अंदर क्या बोला जाता है? किड बोला जाता है छोटे बच्चे को, तो प्रसव की क्रिया को बोला जाएगा kidding, option number D. Cow और बुफेलो के अंदर हमको पता है काविंग बोला जाता है। स्वाइन के अंदर क्या बोला जाएगा? फेरोइंग। स्वाइन के अंदर क्या बोला जाता है? फेरोइंग। हॉर्सिज के अंदर क्या बोला जाएगा? हॉर्सिज के नवजात को बोला जाता है फोल, तो इसको बोला जाएगा फोलिंग। बीच के अंदर क्या बोला जाता है? वेल्पिंग। और हैन के अंदर बोला जाता है ओवी पोजिशन। हैन के अंदर क्या बोला जाता है? ओवी पोजिशन। ओवी पोजिशन के अंदर कितना टाइम लग जाता है टोटल बनने तक, एग बनने तक चौबीस से छब्बीस आवर लग जाते हैं। क्लोइका पार्ट जो कि रिप्रोडक्टिव, डाइजेस्टिव और यूरिनरी सिस्टम तीनों का काम करता है। नेक्स्ट आता है हमारा ग्रुप ऑफ एनिमल्स को क्या बोला जाता है? ग्रुप ऑफ एनिमल्स को क्या बोला जाता है? पहला है हमारा सीप और गोट के अंदर क्या बोला जाएगा? कैटल एंड बफेलो को हमें पता है कि क्या बोला जाता है? हर्ड बोला जाता है। और स्वाइन के अंदर क्या बोला जाता है? स्वाइन का क्या था? स्टोक। स्वाइन का स्टोक या फिर ड्रो, स्टोक और ड्रो। पोल्ट्री के अंदर यह बोला जाता है क्या? फ्लोक, झुंड। और हॉर्सिज के अंदर यह बोला जाता है स्टड। तो सीप और गोट के अंदर क्या बोला जाएगा? फ्लोक, बैंड या ट्रीप। लेकिन इसके अंदर याद रखने वाली बात क्या होगी, जो सीप होती है, सीप के जो झुंड होगा, ग्रुप ऑफ एनिमल्स होगा, उसको बोला जाता है फ्लोक। लेकिन गोट के अंदर यह जाना जाता है बैंड और ट्रिप के नाम से। किसके नाम से? बैंड और ट्रिप के नाम से। फ्लोक के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन बैंड और ट्रिप ज़्यादा शब्द यूज किया जाता है। कैट के अंदर यह लीटर के नाम से जाना जाता है। कैट के अंदर किसके नाम से? लीटर के नाम से जाना जाता है। और कैमल के अंदर यह टोला नाम से जाना जाता है। किस नाम से? टोला नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखिए, साउंड बतानी है आपको। सीप और गोट के अंदर साउंड होती है ब्लीटिंग साउंड। क्या होती है? Bleating sound. डॉग्स क्या करता है? बार्किंग।
और आपका कैटल क्या करते हैं? बिलोइंग। इसके अलावा स्वाइन क्या करता है? स्वाइन करता है ग्रंटिंग। और हॉर्सिज क्या करते हैं? नेइंग। क्या करते हैं? हॉर्सिज की आवाज़ को क्या बोला जाता है? नेइंग बोला जाता है। कैट के अंदर मीविंग, मीविंग। सुअर के अंदर क्या बोला जाता है? ग्रिंटिंग। क्या बोला जाता है? ग्रंटिंग। इसके अलावा आप याद रखिए जो अडल्ट मेल होता है किसके अंदर? काऊ के अंदर। काऊ के अंदर अडल्ट मेल को बोला जाता है बुल, लेकिन जो कास्ट्रेटेड होगा उसको बोला जाता है बुलोक। हॉर्सिज के केस के अंदर अडल्ट को बोला जाता है स्टैलियन, कैट के अंदर बोला जाता है टॉम, बफेलो के अंदर बोला जाता है बफेलो बुल, सीप के अंदर बोला जाता है रैम या फिर टप, रैम या फिर टप। कैमल के केस में बोला जाता है ऊँट या फिर कैमल। और इसके अलावा जो कोक बोला जाता है पोल्ट्री के केस में, कोक किसके केस में बोला जाता है? पोल्ट्री के केस में। और स्वाइन के केस में बोला जाता है बोर, बोर या फिर पिग बोला जाता है। और गोट के केस में बोला जाता है बक, बक मतलब बकरा। और अडल्ट फीमेल को क्या बोला जाता है? काऊ के केस में काऊ बोला जाएगा, सीप में यू बोला जाता है, बफेलो में बफेलो ही बोला जाता है, गोट में डो बोला जाता है, हॉर्सिज के अंदर मेयर बोला जाता है, कैट के अंदर क्वीन बोला जाता है, और कैमल के अंदर इसको अडल्ट फीमेल को बोला जाता है सैंड। और इसके अलावा पोल्ट्री के अंदर बोला जाता है हैन, पोल्ट्री के अंदर हैन। नेक्स्ट पोर्शन आता है हमारा पार्ट ए देखा दे रखा, पार्ट बी के अंदर हमें आंसर लिखने की हाई फैट परसेंटेज किसके अंदर होगी। सबसे पहले याद रखिए जो भी देसी गायें होती है उनके दूध के अंदर अल्फा टू दूध होगा जो कि बेस्ट क्वालिटी का होता है, जिसके अंदर अल्फा टू प्रोटीन मिलती है। और पूरे वर्ल्ड के अंदर 800 ब्रीड्स मिलती है किसकी? गाय की। 800 ब्रीड्स मिलती है गाय की। जो कुल दूध का प्रोडक्शन होता है, टोटल मिल्क प्रोडक्शन होगा, उसका 54% किससे मिलता है? भैंस से मिलता है, बफेलो से मिलता है, बफेलो से मिलता है। और जो बफेलो होती है उसको वाटर बफेलो बोला जाता है, रिवरिन बफेलो बोला जाता है, क्योंकि अपने रिप्रोडक्टिव साइकिल को कंट्रोल रखने के लिए माना जाता है कि अपने रिप्रोडक्टिव साइकिल को कंट्रोल करने के लिए, पैरासाइट्स को कंट्रोल करने के लिए बफेलो को मतलब भैंसों को दिन में एक या दो बार पानी से नहलाना या फिर उनको पानी में लोटना कहा जाता है। उसको उस टर्म को बोला जाता है कि पानी के अंदर लोटना, अपने जो ईस्टर साइकिल हो गए उसको और जो पैरासाइट्स होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए।
नेक्स्ट आता है हमारा हाईएस्ट फैट परसेंटेज काऊ के केस में बताना हमें। सबसे पहले ये काऊ के बारे में लिखेंगे, जो भी चीज़ें लिखनी है हमको। काऊ के अंदर क्या है कि हाईएस्ट फैट परसेंटेज किसके अंदर होगा, इंडिजिनस के अंदर बताना हमें, किसके अंदर, इंडिजिनस के अंदर। हाईएस्ट फैट परसेंटेज होती है आपकी किसके अंदर, रेड सिंधी के अंदर, रेड सिंधी के अंदर। इसके अलावा हाफ मून शेप्ड हॉर्न ये किसके अंदर हो गए, ये होंगे आपके गिर के अंदर। किसके अंदर होते हैं, गिर के अंदर, गिर के अंदर। अब देखिए जो हाईएस्ट फैट परसेंटेज होगा इसके अंदर ज़्यादा कंफ्यूजन रहती है, ये आपका रेड सिंधी के अंदर ही होगा। सबसे ज़्यादा जो फैट परसेंटेज होगा इंडिजिनस ब्रीड के अंदर वो रेड सिंधी के अंदर होता है। यह सिंध डिस्ट्रिक्ट है जो पाकिस्तान का, वहाँ पर मिलती है। इसके अलावा जो रेड सिंधी होगी इसका जो एक्सप्रेशन होता है वह इंटेलिजेंट एक्सप्रेशन होता है, मतलब कि दिखने में यह कैसी दिखती है, बुद्धिमान नस्ल होती है। क्या होती है, इंटेलिजेंट एक्सप्रेशन। ये नीचे भी लिखा हुआ है इंटेलिजेंट एक्सप्रेशन किसका होता है, रेड सिंधी का होता है। किसका, रेड सिंधी का। इसको रेड सिंधी बोला जाता है या फिर कराची सिंधी भी बोला जाता है, कराची सिंधी भी बोला जाता है। Next half moon shaped horn हमने बता दिए किसके अंदर होगे, गिर के अंदर। गिर के अंदर खास बात क्या होती है, गिर के जो जंगल है गुजरात के अंदर वहां पर देखने को मिलती है। गिर जो पर्वत है, गिर के जंगल है काठियावाड़ गुजरात के अंदर। इसको हम गिर को क्या बोल सकते हैं, सुरती। गिर को सुरती बोल सकते हैं, काठियावाड़ी बोल सकते हैं। इसके अलावा डेकानी, डेकानी, खोजी, गुजराती, ये इसके नाम है। खास इसके अंदर जो बातें होंगी ये होंगी कि जो इसके कान होते हैं वे पत्ते की तरह होंगे, नीचे की तरफ लटके होते हैं, और जो इसका फोरहेड होता है, माथा होगा, वह कन्वेक्स शेप का होगा, मतलब कि बाहर की तरफ निकला हुआ होता है। इसके अलावा इसके जो सींग होते हैं वह हाफ मून शेप्ड होंगे। इसका जो रंग है वह कैसा होता है, डार्क रेड या फिर चॉकलेटी कलर का होगा। सबसे अच्छी बात यह है कि इस ब्रीड का जो बीफ है वो इंडिजिनस ब्रीड के अंदर सबसे अच्छी क्वालिटी का होता है। इसको रोती हुई गाय बोला जाता है। इसकी जो पूंछ होगी वह कैसी होती है, चाबुक नुमा होती है, चाबुक नुमा इसकी पूंछ होती है। रोती हुई गाय इसको बोला जाता है। इसका जो फोरहेड होगा वह कन्वेक्स शेप का होगा। कान होते हैं वे कैसे होंगे, लीफ टाइप के, मतलब कि पत्तेदार होंगे, जो नीचे की तरफ झुके हुए रहते हैं, नीचे की तरफ झुके हुए रहते हैं।
ये जो मेन पॉइंट्स थे ये होंगे आपके गिर के बारे में। इंटेलिजेंट एक्सप्रेशन रेड सिंधी के अंदर highest high level of lactose, lactose का हाई लेवल होगा आपका इंडिजिनस के अंदर, साहिवाल के अंदर। किसके अंदर? साहिवाल के अंदर। साहिवाल एक मिल्च ब्रीड है। मोंटगोमरी पाकिस्तान इसका ओरिजिन प्लेस है। इसको मुल्तानी बोला जाता है, लांबी बारी बोला जाता है। लूज स्किन के कारण इसको लोला ब्रीड भी बोला जाता है, लूज स्किन के कारण इसको। इसके अलावा इसका जो डेवलप होगा वो कैसा होगा? वेल डेवलप्ड होगा, स्किन लटकी हुई होगी। इसके अंदर और क्या खास बात होती है, इसके अंदर जो लैक्टोज की मात्रा होगी वह सबसे ज़्यादा होगी। जो आंखें होगी उसके चारों तरफ सफ़ेद रिंग मिलेगी, जिसको आई वोल्ड भी बोला जाता है, आई वोल्ड भी बोला जाता है। इसको होप ब्रीड भी कहा जाता है। क्या बोला जाता है? होप ब्रीड भी बोला जाता है। किसके अंदर? ब्राजील के अंदर इसको होप ब्रीड बोला जाता है। ये इसके अंदर खास फीचर होंगे जो भी जो हमने डिस्कस किया अभी। नेक्स्ट आता है स्मॉलेस्ट ब्रीड। स्मॉलेस्ट ब्रीड होती है आपकी वेचूर। वेचूर या फिर वेंचूर भी बोला जाता है इसको, वेंचूर। यह आपकी किसकी ब्रीड होती है? केरला की। केरला की ब्रीड है, यह सबसे छोटी ब्रीड होगी। वेचूर और बेचूर के अंदर कंफ्यूजन रहती है। बेचूर है बिहार की और वेचूर है कहाँ की? केरला की। बेस्ट ड्यूल पर्पज ब्रीड कौन सी है? बेस्ट ड्यूल पर्पज ब्रीड होती है आपकी हरियाणा। यहाँ पर हरियाणा और थारपारकर के अंदर कंफ्यूजन होती है। हरियाणा के अंदर खास बात क्या होगी? दोनों सींगों के बीच में पोल होगा, उभरा हुआ होता है, नैरो फेस होता है। और हरियाणा के अंदर जो नेवल फ्लैप होगा वो क्या होता है? एब्सेंट होता है। नेवल फ्लैप क्या होता है? एब्सेंट होता है। यही मेन फीचर्स है। हरियाणा को डेजर्ट कंजर्व ब्रीड भी बोला जाता है, डेजर्ट कंजर्व ब्रीड भी बोला जाता है। और राजस्थान के अंदर कई जगह पे मेले भी लगते हैं, हनुमानगढ़ के अंदर जैसे। ये हो गया आपके हरियाणा के बारे में। इसके अलावा नेक्स्ट पढ़ते हैं हम बेस्ट ड्रोट पर्पज ब्रीड। ये होगी आपकी अमृत महल। कौन सी होती है? अमृत महल, जो कि कहाँ की ब्रीड है? कर्नाटका की एक ब्रीड है। हैवीएस्ट ब्रीड इंडिजीनियस के अंदर, इंडिजीनियस के अंदर हैवीएस्ट ब्रीड है आपकी कांकरेज। कांकरेज को सवाई चाल बोल, सवाई चाल क्या कहा जाता है? सवाई चाल बोला जाता है। इसके अलावा इसके जो सींग होते हैं वह बहुत लंबे होंगे, भारी होते हैं, सेल्फ डिफेंस का काम करते हैं, हॉर्न कैंसर होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। एक कदम के अंदर सवा चाल चलती है, सवा फीट चलती है, इसलिए सवाई चाल बोला जाता है। और इसके अलावा क्या होगी? यह हैवीएस्ट ब्रीड होती है। क्या होगी? हैवीएस्ट ब्रीड होगी। गुजरात राजस्थान के अंदर देखने को मिलती है। नेक्स्ट आता है आपका ग्रे सिंधी या वाइट सिंधी, ग्रे सिंधी या वाइट सिंधी बोला जाता है थार पार्कर को। थार पार्कर को क्या बोला जाता है? ग्रे सिंधी या वाइट सिंधी। थार पार्कर को लॉर्ड कृष्णाज गाऊ गाय, मतलब कि भगवान कृष्ण की गाय। इसके अंदर कलर चेंज की क्या होती है? कलर चेंज करने की क्षमता होगी, यह अपना कलर क्या करती रहती है? चेंज करती रहती, कभी ग्रे कभी वाइट, कभी ग्रे कभी वाइट। इसके अलावा सबसे ज़्यादा डिजीज रेजिस्टेंस जो देखने को मिलती है वह देखने को मिलती है किसके अंदर? थार पार्कर के अंदर। मेन कंफ्यूजन रहती है कि यह मिल्च ब्रीड है या फिर ड्यूल पर्पज ब्रीड है। याद रखना यह कैसी ब्रीड है? मिल्च पर्पज ब्रीड है। क्या है? मिल्च पर्पज ब्रीड है, मिल्च पर्पज ब्रीड है। हैदराबाद पाकिस्तान के अंदर इसका क्या है? ओरिजिन प्लेस है, जो कि हैदराबाद है, एक शहर है जो पाकिस्तान के अंदर है। होप ब्रीड ऑफ ब्राजील किसको बोला जाता है? यह बोला जाता है साहिवाल को। Poor man's cow, poor man's cow किसको बोला जाता है? वैसे आ जाए तो गोट ऑप्शन हो तो गोट को भी पुअर मैंज काउ बोला जाता है, लेकिन ब्रीड के अंदर यह बोला जाता है किसको? राठी को। किसको बोला जाता है? जो राठी नस्ल की गाय है उसको क्या बोला जाता है? राठी नस्ल की गाय को पुअर मैंज काउ। क्या बोला जाता है? पुअर मैंज काउ भी बोला जाता है। नेक्स्ट आता है आपका अंगोल। अंगोल के अंदर क्या खास बात है? देखिए अंगोर के अंदर खास बात यह होगी कि इसके अंदर जो आफरे वाली समस्या होती है वह सबसे कम होगी। सबसे कम आफरे की समस्या किसके अंदर होती है? अंगोल के अंदर होगी। और आफरे को कम कौन करता है? जो लार स्रावित करता है पशु, उसके अंदर म्यूसिन होगा जो कि आफरे की समस्या को कम करता है। नागौरी, नागौरी क्या हो गए? यह बैल, इसके अंदर सबसे ज़्यादा पथरी होती है। नंबर दो, राजस्थान के अंदर सबसे ज़्यादा ड्रोट पर्पज के लिए यूज की जाती है। डिजीज रेजिस्टेंस हाई किसके अंदर होता है? थार पार्कर के अंदर होता है। जो राठी नस्ल की गाय है, जिसको गरीब की गाय भी बोला जाता है, वह तीन ब्रीड के क्रॉस से बनाई गई है। तीन ब्रीड के क्रॉस से बनाई गई है। इसके अंदर जो ब्रीड्स होती हैं वह क्या होंगी? राठी से देखिए, R A T H I Rathi. R से बनता आपका रेड सिंधी, याद रखना रेड सिंधी। टी एच से बनता है बीच वाला थार पार्कर, और एक जो साहिवाल जो मेन होती है इससे बनाई गई है। कौन सी ब्रीड? राठी ब्रीड। इसके अलावा मेवाती ब्रीड भी है जो हरियाणा के आसपास मेवात वाले रीजन के अंदर मिलती है, जिसको कोसी या फिर काठी भी बोला जाता है। जो मेवाती ब्रीड है, मेवाती ब्रीड है उसको किससे बनाया गया है? उसको बनाया गया है आपका जी एन आर से। किससे बनाया गया? जी एन आर से। जी एन आर का मतलब क्या होगा? जी से बनता है आपका गिर, एन से बनता नागौरी और आर से बनता आपका राठी। तो मेवाती को कैसे याद रखोगे? G N R, G N R.
इसके अलावा नेक्स्ट आता है हमारा काउ एग्जोटिक के बारे में क्वेश्चन आते हैं। काउ एग्जोटिक के बारे में पहला क्वेश्चन है कि हैवीएस्ट ब्रीड कौन सी होती है। हैवीएस्ट ब्रीड होती है आपकी H F, Holstein Friesian, Holland के अंदर मिलती है आपको। इसके अंदर खास बात क्या होगी कि जो वर्ल्ड के अंदर सबसे बेस्ट जो मिल्क ब्रीड है, सबसे ज़्यादा दूध देने वाली ब्रीड है, वह कौन सी है? एच एफ है। सबसे हैवीएस्ट ब्रीड है। और एग्जोटिक ब्रीड के अंदर सबसे कम जो फैट परसेंटेज होगी वह भी एच एफ के दूध के अंदर देखने को मिलती है। एच एफ की ब्रीड के अंदर सबसे ज़्यादा ब्रीडिंग समस्याएं देखने को मिलती है, ब्रीडिंग प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा इसके अंदर देखने को मिलती है। हीट स्ट्रोक सबसे ज़्यादा भी एच एफ के अंदर ही देखने को मिलता है। इसके अलावा आता है हमारा लैक्टेशन पीरियड बताना सबसे लंबा किसका होता है। अगर लैक्टेशन यील्ड की बात करें वह होगा सबसे ज़्यादा एच एफ के अंदर, लेकिन एग्जोटिक के अंदर लैक्टेशन यील्ड की बात आई, सॉरी लैक्टेशन पीरियड की बात आई, यह आता आपका जर्सी का। जर्सी जो ब्रीड है यह मिलती है आपकी जर्सी आइलैंड जो कि इंग्लैंड के अंदर है। विश्व की सबसे छोटी स्मॉलेस्ट ब्रीड है, एग्जोटिक के अंदर सबसे स्मॉलेस्ट ब्रीड होगी। और इंडिया के अंदर जो रहने के बिल्कुल स्टेबल है तो वह कौन सी आपकी जर्सी ब्रीड ही है। कौन सी है? जर्सी ब्रीड है। इसका जो फोरहेड होगा वह डबल डिश टाइप का होता है, डबल डिश टाइप का होगा। और जो विदेशी जितनी भी नस्लें हैं गाय की उनके अंदर से सबसे ज़्यादा फैट परसेंटेज किसके अंदर देखने को मिलती है? जर्सी के अंदर देखने को मिलती है। नेक्स्ट आता है हाई फैट परसेंटेज, ये हमने बता दिया जर्सी के अंदर। लैक्टेशन यील्ड सबसे ज़्यादा एच एफ के अंदर। स्मॉलेस्ट ब्रीड एग्जोटिक के अंदर कौन सी है? वो आपकी कौन सी होगी? Jersey. Beautiful beautiful breed, beautiful breed को याद रख सकते हैं कि आपने ब्यूटीफुल ब्रीड देखी और उसके लिए आपने शायर सुनाया, तो जो आयर सायर होती है, आयर सायर ब्रीड, वह कौन सी होती है? सबसे ब्यूटीफुल ब्रीड होती है। आयर सायर सबसे ब्यूटीफुल ब्रीड होगी। और स्कॉटलैंड की यह क्या है? ब्रीड है। स्कॉटलैंड की क्या है? ब्रीड है। इसका जो कलर होगा वह डार्क रेडिश ब्राउन होता है। नेक्स्ट आता है लैक्टोज लेवल हाई किसके अंदर होता है? लैक्टोज लेवल हाई होगा आपका ब्राउन स्विस के अंदर, ब्राउन स्विस के अंदर। ब्राउन स्विस स्विट्जरलैंड की एक ब्रीड है। गर्मी को सहन करने की सबसे ज़्यादा क्षमता किसके अंदर होगी? ब्राउन स्विस के अंदर होगी। लैक्टोज परसेंटेज किसके अंदर होगा सबसे ज़्यादा? ब्राउन स्विस के अंदर होगा। Best beef breed, best beef breed वह किसके अंदर होता है? बेस्ट बीफ ब्रीड वह भी आपका होगा किसके अंदर? ब्राउन स्विस के अंदर, ब्राउन स्विस के अंदर। नेक्स्ट आता है आपका लैक्टोज लेवल हाई होगा, बेस्ट बीफ ब्रीड ये भी आपका आ गया ब्राउन स्विस। इसके अलावा एक ब्रीड है ग्रेंसी, जिसके अंदर किटोसिस बीमारी सबसे ज़्यादा होती है। एचएफ के अंदर मिल्क फीवर सबसे ज़्यादा होगा और किटोसिस सबसे ज़्यादा ग्रेंसी के अंदर होगा। और ग्रेंसी कहाँ पर मिलती है? फ्रांस के अंदर। ग्रेंसी कहाँ की ब्रीड है? फ्रांस की ब्रीड है।
अगर कंपैरिजन की बात करें, इनके अंदर कंपैरिजन करें तो किस किस का कंपैरिजन बनता देखिए। हैवीएस्ट ब्रीड इंडिजिनस के अंदर कौन सी है? कांकरेज। एग्जोटिक के अंदर कौन सी है? एच एफ। लैक्टेशन पीरियड सबसे लंबा टेन्योर किसका होगा? इंडिजिनस के अंदर गिर का, और एग्जोटिक के अंदर किसका होता है? आपका जर्सी का। हाईएस्ट फैट परसेंटेज यहाँ पर आता है रेड सिंधी, और इधर वाली साइड एग्जोटिक के अंदर बात आएगी आपकी जर्सी की। लैक्टेशन यील्ड यहाँ पर साहिवाल का नाम आता है, और यहाँ पर आपका एग्जोटिक के अंदर नाम आएगा किसका? एच एफ का। स्मॉलेस्ट ब्रीड यहाँ पर वेंचूर का नाम आएगा इंडिजिनस के अंदर, और यहाँ पर आता है आपका जर्सी का नाम। ब्यूटीफुल ब्रीड, ब्यूटीफुल ब्रीड के अंदर आपका कौन सा नाम आता है? यहाँ पर आयर सायर नाम आता है। इसके अलावा लैक्टोज लेवल साहिवाल के अंदर और किसके अंदर? ब्राउन स्विस के अंदर। बेस्ट बीफ ब्रीड यहाँ पर आपका गिर का नाम आएगा, और यहाँ पर किसका आता है? आपका आता है ब्राउन स्विस का नाम। किसका? ब्राउन स्विस का। क्रॉस ब्रीड्स के बारे में पढ़ते हैं। क्रॉस ब्रीड्स के बारे में देखिए, सबसे पहले आता है करण फ्राइज। करण का नाम आते ही करनाल का नाम आना चाहिए दिमाग में, और करनाल के अंदर बनाई गई थी, करण लेक के नाम पर ही करण नाम पड़ा ये। करण फ्राइज, फ्राइज से तो एच एफ तो बन गया, Holstein Friesian, Fries Friesian, H F तो होगा ही। फ्राई सबसे ज़्यादा कोई चीज़ करें तो कहाँ पर बनेगी? जहाँ पर गर्मी ज़्यादा होती है। गर्मी कहाँ पर होगी? राजस्थान के अंदर। राजस्थान के अंदर क्या है? थार पार्कर, थार मरुस्थल। तो जो एच एफ और थार पार्कर होगी तो वो होगी करण फ्राइज। एच एफ और थार पार्कर होगी Karan Fries, option number six. Next आता है करण स्विस। स्विस से ही बना लीजिए, एस से ही साहिवाल बनता है और स्विस से ब्राउन स्विस, ब्राउन स्विस और साहिवाल की यह क्रॉस होगी। जर्सिंध के अंदर जर्से जर्सी और सिंध से सिंधी, जर्सी और रेड सिंधी, जर्सी और रेड सिंधी। फ्राइज वाल, फ्राइज से बनता है एच एफ और वाल से साहिवाल, एच एफ और साहिवाल। टेलर, यह पहली सबसे पहली जो क्रॉस ब्रीड बनाई गई थी वह टेलर थी। और टेलर के लिए हमने क्या यूज किया था? केरला की एक लोकल ब्रीड का क्रॉस करवाया था हमने, किसके साथ? जर्सी के साथ। किसके साथ? जर्सी के साथ। यही था ना टेलर का। नहीं, टेलर का जर्सी का तो केरला के साथ तो हमने करवाया था सुनंदनी का। टेलर किससे याद रखा था? पटना। याद रखिए, याद ऐसे किया था कि टेलर और पटना, टेलर और पटना। तो पटना की जो ब्रीड थी लोकल, उसका क्रॉस करवाया था हमने टेलर के अंदर, पटना और आयर सायर, आयर सायर और पटना, कि टेलर को सायर सुनाया, टेलर को सायर सुनाया, पटना और आयर सायर। नेक्स्ट आता हमारा जमैका होप। जमैका होप किससे बनाई गई थी? जमैका होप बनाई गई थी आपकी एच एफ से, जर्सी से, ये दो तो हो गई एग्जोटिक। और हमारे यहाँ पर जमैका होप, होप किसको बोला जाता है? साहिवाल को, तो साहिवाल से। सुनंदनी, ये कहीं पर लिखा हुआ कि यह केरला और जर्सी से बनाई गई थी, और कहीं पर लिखा हुआ कि एच एफ जर्सी एच एफ जर्सी और ब्राउन स्विस, इन तीन एग्जोटिक ब्रीड के क्रॉस से बनाई गई थी। कई जगह पे ये लिखा हुआ, कई जगह पे जर्सी और केरला के बारे में लिखा हुआ है। जरथार, जर्सी और थार पार्कर, जर्सी और थार पार्कर। नेक्स्ट आता है which breed is also known as desert conserve breed. ये हो गया आपकी हरियाणा नागौरी के अंदर पथरी सबसे ज़्यादा होती है, थार पार्कर के अंदर डिजीज रेजिस्टेंस सबसे ज़्यादा होती है, ये होगी कांकरेज आपकी heaviest breed. Buffaloes are also known as black gold, black diamond, white diamond या फिर ब्लैक ब्यूटी। देखिए बफेलोज को क्या बोला जाता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। बफेलोज को ब्लैक डायमंड बोला जाता है। याद ये रखना है आपको कि यहाँ पर पूरी सारी बफेलोज के बारे में बात की गई है, यहाँ पर सिर्फ एक बफेलो के बारे में बात नहीं की गई। इसके अंदर कंफ्यूजन है इस क्वेश्चन के अंदर सबसे ज़्यादा। आपके दिमाग में ब्लैक गोल्ड आ रहा होगा, लेकिन आंसर ये नहीं है। ब्लैक गोल्ड बोला जाता है मुर्रा को, सिर्फ किसको? मुर्रा को। मुर्रा को एशियन ट्रैक्टर भी बोला जाता है, एशियन ट्रैक्टर भी बोला जाता है। इसके अलावा ब्लैक गोल्ड तो हो गई आपकी मुर्रा, वाइट डायमंड ऐसा कुछ है ही नहीं। तो ब्लैक ब्यूटी किसी को भी बोल सकते हैं, किसी भी नस्ल की हो सकती है बफेलोज के अंदर। तो इसका आंसर आता है हमारा ब्लैक डायमंड। क्या बोला जाता है इनको? ब्लैक डायमंड बोला जाता है, ब्लैक डायमंड। नेक्स्ट आता है आपका पार्ट ए और बी को मिलाना। पंच कल्याणी किसको बोला जाता है? पंच कल्याणी आपकी बोला जाता है नीली रावी के अंदर, क्योंकि शरीर के पांच हिस्सों के ऊपर सफेद फूल देखने को मिलता है। और पंच कल्याणी फिरोजपुर जो पंजाब पाकिस्तान का एरिया वहां पर देखने को मिलती है। माना जाता है कि यह ब्रीड जो रावी नदी का तट है, रावी नदी के आसपास के एरिया के अंदर मिलता है, तो इसका पंच कल्याणी नाम किसका हो गया आपका? नीली रावी का नाम हो गया। इसके अंदर खास बात क्या होगी, इसके अंदर जो बुफेलो के अंदर जितनी ब्रीडें हैं सबसे कम फैट परसेंटेज इसके दूध में मिलती है, चार परसेंट। इसकी जो मजल होगी उसके ऊपर क्या होता है, एक सफ़ेद धब्बा देखने को मिलेगा और आंखों के चारों ओर एक वाइट लाइनिंग देखने को मिलती है जिसको बोला जाता है वाल्ड आई, जैसे कि साहिवाल के अंदर देखने को मिलती है। तो कोस्टल एरिया जो रिवर आपकी ये थी रावी का जो कोस्टल एरिया है, रावी के आसपास वहां पर देखने को मिलती है पंचकल्याणी। तो इसका हो गया आपका नीली रावी। एशियन ट्रैक्टर या फिर बोले ब्लैक गोल्ड ये बोला जाता है, या फिर कुंडी भैंस ये बोला जाता है आपका मुर्रा नस्ल को, मुर्रा नस्ल को। रोहतक, करनाल, हरियाणा, हिसार यहाँ जींद देखने को मिलती है। इसको दिल्ली बफेलो भी बोला जाता है, काली भी बोला जाता है, जिसके घर काली उसके घर दिवाली। सबसे ज़्यादा फैट परसेंटेज वैसे होती है भदावरी के अंदर, उसके बाद नंबर आता है मुर्रा नस्ल का। और जो फर्स्ट काविंग होगी उस समय इसकी उम्र होती है पैंतालीस से पचास मंथ, पैंतालीस से पचास मंथ। कलर कैसा होगा? जेट ब्लैक कलर होगा। और ब्रीडिंग को सुधारने के लिए, ग्रेडिंग अप के लिए इसका यूज किया जाता है। कॉपर कलर की कौन सी होती है? भदावरी होती है, जो कि इटावा यूपी वाले एरिया के अंदर मिलती है।
इसका कॉपर कलर होगा और इसके अंदर क्या होगी, फैट परसेंटेज सबसे ज़्यादा होती है, कितनी, चौदह परसेंट। नेक्स्ट आता है mini elephant. Mini elephant heaviest breed ये बोला जाता है जाफराबादी को। किसको? जाफराबादी को। मिनी एलिफेंट हैवीएस्ट ब्रीड, आंखें ऐसी होगी जैसे कि सोई हुई है ये। और इसके अलावा जो हॉर्न्स होते हैं वह कैसे होंगे, ड्रॉपिंग हॉर्न्स होंगे, फोरहेड बाहर की तरफ कॉन्वेक्स की तरह होगा और सबसे अच्छी क्वालिटी की पनीर इसी के दूध से मिलती है। ठीक है, नेक्स्ट आता है मोस्ट डोसाइल ब्रीड, ये होगी आपकी सुरती। सिकल शेप हॉर्न के होते हैं, सुरती को मोस्ट डोसाइल ब्रीड बोला जाता है। मोस्ट अग्रेसिव ब्रीड होती है आपकी टोडा, जो कि तमिलनाडु के अंदर मिलती है, छोटी ब्रीड होगी, और सिकल शेप हॉर्न होंगे आपके सुरती के अंदर। तो ये होगी आपकी बफेलोज के बारे में। नेक्स्ट आता है हमारा वाल्ड आइज बताना है बफेलो के अंदर किसके अंदर होगी। ये हमने पढ़ा नीली रावी के अंदर और काऊ के अंदर साहिवाल के अंदर। लो फैट परसेंटेज भी आपका किसके अंदर होता है, नीली रावी के अंदर होता है। और काऊ के अंदर किसके अंदर होगा low fat percentage, H F के अंदर, एग्जोटिक के अंदर किसके अंदर, एच एफ के अंदर। हाईएस्ट फैट परसेंटेज भदावरी के अंदर होता है, भदावरी के अंदर हैवीएस्ट भदावरी के अंदर। और काऊ के अंदर किसमें होगा, एक रेड सिंधी के अंदर और एक जर्सी के अंदर। हाईएस्ट डिजीज रेजिस्टेंस वहां थारपारकर के अंदर था और यहाँ किसके अंदर होगा, हाईएस्ट डिजीज रेजिस्टेंस ये होता है आपका किसके अंदर, हाईएस्ट डिजीज रेजिस्टेंस बफेलो में, ये आपका जाफराबादी होना चाहिए। फिर किसके अंदर होगा, जाफराबादी के अंदर हाईएस्ट डिजीज रेजिस्टेंस। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आता आपका हाईएस्ट मिल्क यील्ड, ये होगा आपका मुर्रा के अंदर। एग्जोटिक जो काऊ होती हैं उसके अंदर कौन सा होगा आपका मिल्क यील्ड, एच एफ के अंदर। Highest lactation period, lactation period होगा आपका किसके अंदर, मेहसाणा के अंदर। किसके अंदर, मेहसाणा के अंदर। मेहसाणा को मुर्रा और सुरती की क्या बोला जाता है, क्रॉस बोला जाता है। याद रख सकते हैं मेहसाणा, मेहसाणा ये आगे वाला नाम मुर्रा से पड़ा और पीछे वाला साना किससे पड़ा, सुरती से। और मेहसाणा के अंदर जो टेल ट्विच होता है वह कैसे रंग का होता है, काले रंग का होता है। लैक्टेशन पीरियड सबसे लंबा किसका होगा, मेहसाणा का। स्वॉर्ड लाइक हॉर्न्स ये किसके अंदर होंगे, ये होंगे आपके नागपुरी के अंदर या फिर पंठारपुरी के अंदर। इनके अंदर से बताइए, पंठारपुरी के अंदर होंगे या फिर नागपुरी के अंदर, ये होंगे आपके पंठारपुरी के अंदर। किसके अंदर, पंठारपुरी के अंदर। नागपुरी के अंदर क्या खास बात है, इसके अंदर नेवल फ्लैप एब्सेंट होता है, जैसे कि हरियाणा काउ ब्रीड के अंदर होगा। हैवीएस्ट ब्रीड कौन सी होती है, जाफराबादी होती है आपकी। स्मॉलेस्ट ब्रीड कौन सी होगी, स्मॉलेस्ट ब्रीड होती है आपकी जेरांगी। जेरांगी कहाँ की है, उड़ीसा की। और लाइटेस्ट लो इन वेट वह ब्रीड कौन सी होती है, जो वजन के अंदर क्या होती है आपकी, हल्की ब्रीड होती है, वह होगी आपकी नागपुरी। नागपुरी ब्रीड है ये, नेवल फ्लैप एब्सेंट होता है और हल्की ब्रीड होती है, उसके लिए जानी जाती है। हल्की ब्रीड है उसके लिए जानी जाती है, जानी जाती है। नेक्स्ट आता है आपका Mehsana breed of cow is the cross of, ये आपकी किसकी क्रॉस होगी? मुर्रा और सुरती की। किसकी? मुर्रा और सुरती की। फर्स्ट क्लोन ऑफ बफेलो कौन सा था? Dolly, Hisardale, none of these या फिर ग्रीमा। कौन सा था? ग्रीमा था। डोली किसके लिए था? सीप के लिए था। हिसारडेल ये आपकी किसके था? ये भी सीप के लिए था, हिसार के अंदर। Wallowing term is used in, wallowing term buffalo के अंदर यूज की जाती है जब भैंसे अपने जो मद चक्कर होगा या फिर जो पैरासाइट्स को कंट्रोल करने के लिए शरीर के ऊपर से ये क्या करती है, कीचड़ के अंदर खेलती है, कीचड़ के अंदर लोट लगाती है, उसको बोला जाता है वेलोइंग, कीचड़ के साथ खेलना, कीचड़ के अंदर खेलना। तो आज हम यहीं तक करते हैं, बफेलो तक हमने कंप्लीट कर लिए, जितने भी मेन पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट बनने थे वे हमने कवर कर लिए। नेक्स्ट हम करेंगे सीप और गोट के बारे में, जो नेक्स्ट वीडियो होगी। आशा करता हूँ सभी को सेशन पसंद आया होगा। धन्यवाद।